हमारे देश में खुला खेल फर्रुखाबादी चल रहा है। राहुल गांधी जब कोई बयान नरेंद्र मोदी पर देते हैं तब चुनाव आयोग कार्रवाई की बात करता है, नोटिस थमा देता है, लेकिन जैसे ही नरेंद्र मोदी राहुल गांधी को कुछ अपशब्द कहते हैं, फिर इसके बाद चुनाव आयोग अपने मोबाइल फोन को स्विच ऑफ करता है और सीधा गोवा चले जाता है और वहां पर जाकर के हनीमून मनाता है। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak. आप सोचिए कि क्या हमारे देश में दो चुनाव आयोग नहीं होना चाहिए? एक चुनाव आयोग नरेंद्र मोदी के लिए होना चाहिए और वहीं दूसरा चुनाव आयोग कांग्रेस पार्टी और गांधी परिवार के लिए होना चाहिए, क्योंकि जैसे ही राहुल गांधी तीन जेबकतरों की बात करते हैं, राहुल गांधी पनौती शब्द का उपयोग करते हैं, तो इसके बाद दिल्ली में बैठे चुनाव आयोग की नज़र सीधे टीवी स्क्रीन पर जाती है और चुनाव आयोग कहता है कि राहुल गांधी की हिम्मत कैसे हुई कि राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी को पनौती बोल दिया, अडानी को, मोदी को और अमित शाह को जब कतरा कैसे बोल दिया। चुनाव आयोग की भावना है बहुत ही जल्दी आहत हो जाती है और चुनाव आयोग बिना कोई देरी किए हुए, बिना समय गंवाए राहुल गांधी को नोटिस भेज देता है और कहता है, राहुल गांधी आप 48 से 72 घंटों के भीतर जवाब पेश कीजिए, वरना इसका अंजाम बहुत ही ज्यादा बुरा होने वाला है। और इसके बाद टीवी मीडिया पर किस तरीके से मीडिया ट्रायल किया जाता है, टीवी चैनल वाले बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं, कहते हैं चलिए कुछ नहीं, अब मसाला मिल गया है राहुल गांधी को बदनाम करने के लिए। भारतीय जनता पार्टी के तमाम नफरती नेता, कान खोल के सुनिए, तमाम नफरती नेता ऐसे हैं जिनका एक ही काम है नफरत फैलाना, जिनका एक ही काम है दंगा भड़काना, जिनका एक काम है कि मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलना, मुसलमान भाइयों को, मुसलमान बहनों को बदनाम करना। लेकिन जो पूरी साजिश है अब उसका भंडाफोड़ होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर मैं आपको फ्लैशबैक में लेकर चलता हूं तो अनुराग ठाकुर कितना अच्छा बयान देते हैं, इसके अलावा कपिल मिश्रा कितना अच्छा बयान देते हैं, प्रवेश वर्मा जो बीजेपी के सांसद हैं वे कितना अच्छा बयान देते हैं। दुनिया जानती है कि मुसलमानों को कमजोर करना है, लेकिन इनके ऊपर कोई एफआईआर, नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये लोग भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। तो एक कहावत पूरी तरीके से सटीक बैठती है, सैया भैल कोतवाल तो डर काहे का, और कोई डरने वाला नहीं है भारतीय जनता पार्टी के नेता। और राहुल गांधी जब जब मुंह खोलते हैं तब तब इनको तमाम आरोपों के साथ ही प्रत्यारोपों का भी सामना करना पड़ता है। और अगर मामला थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा गंभीर हो तो चुनाव आयोग सक्रिय हो जाता है। दैनिक जागरण की एक खबर मैं आपको दिखा रहा हूं। जागरण लिखता है, पनौती जब कतरे पर फंसे राहुल गांधी, चुनाव आयोग ने नोटिस जारी करके जवाब मांगा है। और कहा जा रहा है जागरण के द्वारा, ये राहुल गांधी का जो बयान है साहब, ये विवादित बयान है। राहुल गांधी को ऐसे बयानों से बचना चाहिए। लेकिन कांग्रेस के जो तमाम लीडर हैं, जब उनसे मेरी बात आमने सामने और फोन पर हुई तो लोगों ने कहा कि देखिए पप्पू पर एक पनौती भारी पड़ गया है और इसीलिए ये भारतीय जनता पार्टी के नेता बौखलाए हुए हैं, घबराए हुए हैं, इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है अब क्या किया जाए, क्या करे भारतीय जनता पार्टी वाले, क्योंकि राहुल गांधी को, राहुल गांधी की छवि थी उसको खराब करने के लिए, बदनाम करने के लिए पूरी साजिश रची गई थी और उस साजिश का भंडाफोड़ तो पहले ही हो गया था। और नरेंद्र मोदी क्या कहते हैं? कहते हैं कि मैं काम करता हूं देश के लिए, जगता हूं, उठता हूं, सोता बैठता, खाता पीता, नहाता धोता, सब कुछ करता हूं तो मैं देश के लिए करता हूं। ये नरेंद्र मोदी का बयान है। लेकिन जब राहुल गांधी इस गुब्बारे को, जिसमें पूरा झूठ ही भरा हुआ है, उस गुब्बारे में जब राहुल गांधी एक पिन घुसा देते हैं, छेद कर देते हैं, तो सारा जो हवा होता है वो हवा बाहर आ जाता है। फिर इसके बाद नरेंद्र मोदी की पोल खुल जाती है, भारतीय जनता पार्टी घबरा जाती है कि राहुल गांधी की हिम्मत कैसे हुई, ये जो झूठा गुब्बारा है इसमें राहुल गांधी ने छेद कैसे कर दिया। मैं राहुल, मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं, मैं कोई राहुल गांधी समर्थक पत्रकार नहीं हूं, क्योंकि आजकल पत्रकारों की कई, आ, जो है कई लेवल हो चुका है। कोई राहुल गांधी भक्त है, कोई मोदी भक्त है, कोई और किसी का भक्त है, लेकिन मैं किसी का भक्त नहीं हूं। मैं बहुजन समाज की आवाज़ को national dastak पर बुलंद करता हूं। इसलिए मैं आपको क्लियर बता देना चाहता हूं कि राहुल गांधी ने किस तरीके से झूठे गुब्बारे में छेद कर दिया है और सारी हवा निकल गई। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के नेता घबराए हुए हैं, बौखलाए हुए हैं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है अब क्या कुछ किया जाए। और कांग्रेस पार्टी के नेता अब लगातार मांग कर रहे हैं कि देखिए जो नरेंद्र, नरेंद्र मोदी के साथ ही अमित शाह का बयान है वो वायरल हो रहा है और नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव आयोग नोटिस कब जारी करेगा, ये सवाल बना हुआ है। अमित शाह जो देश के गृह मंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनका बयान, उन्होंने कहा कि कांग्रेस और गांधी परिवार भारत की रा-, राजनीति की राहु और केतु है। बताइए, क्या इन लोगों को नोटिस नहीं ज-, जारी होना चाहिए? आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। और नरेंद्र मोदी राजस्थान में जाते हैं तो वहां पर मोदी जी बयान देकर के आते हैं। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं ईवीएम का बटन ऐसे दबाओ जैसे कांग्रेस को फांसी लग रही हो। आप सोचिए, क्या ये विवादित बयान नहीं है? लेकिन एक बात सच है कि टीवी चैनल वालों की हैसियत नहीं है, औकात नहीं है कि वे लोग ऐसे बयानों को विवादित बता सकें, ऐसी खबरों पर डिबेट करवा सकें। उनकी औकात नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है जो विज्ञापन, जो रेवेन्यू आता है सरकार उसे बंद करने का काम करेगी। इसीलिए ये लोग घबराए हुए हैं और कोई भी खबर नरेंद्र मोदी खिलाफ, बीजेपी खिलाफ नहीं चला सकते। एक चैनल है इंडिया टीवी, चुनाव के पहले ही माहौल बनाने लगा, मतदान से पहले ही माहौल बनाने लगा और कहने लगा साहब राजस्थान में 200 विधानसभा की सीटें हैं और 115 सीटें बीजेपी ले जा रही है। जबकि जो ग्राउंड जीरो पर पत्रकार हैं, जो मतदाता हैं, जब उनसे मेरी बातचीत होती है, वे लोग कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, बहुजन समाज की जो पार्टियां हैं वे लोग बेहतर कर रहे हैं, उनके नेता बेहतर कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का खास बोलबाला राजस्थान के चुनाव में नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूं खुला खेल फर्रुखाबादी चल रहा है और नरेंद्र मोदी, अमित शाह, जेपी नड्डा, अनुराग ठाकुर, कपिल मिश्रा, इनके मन में जो आए ये लोग उसी बयान को कैमरे के सामने दे दें, रैलियों में बयानबाजी कर दे, इनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन जैसे ही अपोजिशन का कोई नेता कुछ बोलेगा तुरंत उसके खिलाफ कार्रवाई कर दी जाएगी। एनआई का ट्वीट है, अशोक गहलोत के हवाले से एनआई ट्वीट करता है, प्रधानमंत्री मोदी के बयान पर राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा कि वे प्रधानमंत्री हैं, क्या-क्या बोलते हैं उन्हें खुद भी नहीं पता होता। योगी आदित्यनाथ भी इसी तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं। आप हिंसक और भड़काऊ भाषा का उपयोग कर रहे हैं, आप प्यार मोहब्बत से बातचीत कीजिए। अगर आपको कटाक्ष करना है और आरोप भी लगाने हैं तो कई शब्द हैं, उनसे काम लीजिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता काम करने वाले नहीं है, उन शब्दों से काम नहीं चलाते हैं। और वहीं देखिए गौरव भाटिया हैं, समाजवादी पार्टी में थे, पानी पी पी करके कांच का गिलास लेते थे, उसमें साहब पानी भरते थे, बगल में बगल में एक बोतल रखते थे और पानी एक घुट पीते थे, मोदी को गाली देते थे। जैसे ही गिलास का पानी खत्म होता था वैसे ही ये वे साहब जो है कि बोतल से पानी डालते गिलास में, फिर पानी पीते थे, फिर मोदी गाली देते थे। लेकिन जब से वे भारतीय जनता पार्टी में आए हैं, बीजेपी ने उन्हें अपनी पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया है, तब से एक खूब गाली दे रहे हैं। किसको? बहुजन समाज की जो तमाम पार्टियां हैं, बहुजन नेताओं की जो तमाम पार्टियां हैं, उनको गाली दे रहे हैं, कांग्रेस को गाली दे रहे हैं। लेकिन गौरव भाटिया के नहीं पता उनके पिताजी क्या थे और मुलायम सिंह यादव ने गौरव भाटिया के पिताजी के ऊपर कितना बड़ा एहसान किया था। खैर है तो भाटिया ही, बाकी आप सब लोग समझदार हैं ही। यानी हमारे देश में आम जनता के लिए मुसलमान होना गुनाह हो गया है और अगर इस देश में राजनीति करनी है तो बीजेपी के साथ रहिए, वरना आप अपोजिशन में हैं या मोदी के खिलाफ हैं तो आपका हश्र होना पूरी तरीके से तय है। इसीलिए मैं कह रहा हूं, जब बीजेपी का कोई नेता उलूल जुलूल बयान देता है, विवादित बयान देता है, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। ऐसा लगता है कि चुनाव आयोग के साथ ही तमाम जो जांच एजेंसियां हैं वे लोग अपने मोबाइल फोन को स्विच ऑफ करके शिमला, मनाली, उत्तराखंड, नैनीताल, गोवा चले जाते हैं और वहां पर छुट्टियां मनाते हैं, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जैसे ही इन्हें पता चलता है कि अपोजिशन के किसी नेता ने नरेंद्र मोदी के ऊपर टिप्पणी की है, फिर इसके बाद क्या होता है, चुनाव आयोग सक्रिय हो जाता है, तमाम जांच एजेंसियां सक्रिय हो जाती हैं और तुरंत नोटिस थमा देती हैं और बुला लेती हैं, आइए हमारे दफ्तर बैठ करके चाय पिएंगे और आपसे पूछताछ करने का भी हम लोग काम करेंगे। इसीलिए मैं कह रहा हूं खुला खेल फर्रुखाबादी चल रहा है। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि मैं इतना सच क्यों बोल रहा हूं। आप ये कह सकते हैं मैं मोदी के खिलाफ हूं, लेकिन मैं मोदी जी के खिलाफ बिल्कुल नहीं हूं। मैं प्रधानमंत्री की गरिमा का सम्मान करता हूं। प्रधानमंत्री का जो पोस्ट है, जो पद है, मैं उसका सम्मान करता हूं। आप एक बात बताइए, मैं अब आपसे बात करना चाहता हूं, क्या आपको लगता है कि जिस तरीके से नरेंद्र मोदी घूम घूम करके चुनाव प्रचार में जाते हैं, देश के लिए नहीं बीजेपी के लिए, क्या एक प्रधानमंत्री को इस तरीके से चुनाव प्रचार में जाना चाहिए? आप बताइए, जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? हमने चुना देश के लिए। अगर जब हमारा प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी को चुनाव जिताने में व्यस्त हो जाएगा तो काम कौन करेगा? आपने देखा क्या किसी में हिम्मत थी? देश के जो अभी कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, कहां पर हैं? अरे बीजेपी ने उन्हें चुनाव मैदान में उतार दिया, जाओ चुनाव लड़ो। ओ मंत्री चुनाव की तैयारी करेगा या कृषि मंत्रालय को संभालेगा? क्या हो रहा कोई मतलब नहीं है। टारगेट दे दिया गया है, नरेंद्र सिंह तोमर जी आप चुनाव जीतिए, देश में कुछ भी हो कोई मतलब नहीं है, कृषि मंत्रालय में कुछ भी हो कोई लेना देना नहीं है। बताइए, नरेंद्र मोदी चले जाते हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश चुनाव प्रचार करने के लिए। मध्य प्रदेश में तो डबल इंजन सरकार थी साहब, लेकिन वहीं टनल में जो लोग कई दिनों से फंसे हैं, इकतालीस मजदूर हैं, वे लोग फंसे हुए हैं, नरेंद्र मोदी वहां पर नहीं जाते। नरेंद्र मोदी कोई ट्वीट नहीं करते, सिर्फ बहकी बहकी बातें हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी करते हैं। मोदी जी को वहां जाना चाहिए, लेकिन मोदी को पता है कि वहां जाने से कुछ मिलने वाला नहीं है, वहां हिंदू मुसलमान नहीं हो पाएगा। और दुर्भाग्य है इस देश का, हमारे देश की टीवी मीडिया जो क्रोमा के जरिए, ग्राफिक जरिए चांद पर पहुंच जाती है, समुद्र में उतर जाती है, लेकिन वही टीवी मीडिया आज उत्तरकाशी में जो टनल है जिसमें इकतालीस मजदूर फंसे हैं, उसमें उतरने का काम वो टीवी मीडिया नहीं करती। ये टीवी मीडिया इसराइल पहुंच जाती है, लेकिन जा करके सच्ची रिपोर्टिंग, सही रिपोर्टिंग उत्तरकाशी से नहीं कर रही है। सरकार से सवाल नहीं पूछ रही है कि नरेंद्र मोदी जी आप यहां पर आ क्यों नहीं रहे हैं। इकतालीस लोग फंसे हुए हैं, उनके परिवार वाले किस हालात में होंगे पता है आपको, कितना दर्द होगा उनके अंदर। लेकिन नहीं, नरेंद्र मोदी जी हैं। और जब इन्हें टाइम मिल जाता चुनाव प्रचार से, तो नरेंद्र मोदी जी निकल जाते हैं विदेश यात्रा पर। और मोदी जी कहते हैं, बीजेपी वाले कहते हैं कि पूरी दुनिया में मोदी का डंका बज रहा है। आप बताइए, भारत में पता नहीं डंका बज रहा है नहीं बज रहा है। टनल में जो इकतालीस लोग फंसे हैं, मोदी जी को तो वहां जाना चाहिए ना, लेकिन क्यों नहीं जा रहे हैं? क्योंकि वहां पर कोई चुनाव नहीं है। आप कहेंगे डबल इंजन सरकार, डबल इंजन की सरकार है, तो यहां पर क्यों गए थे, मध्य प्रदेश क्यों गए थे मोदी जी चुनाव प्रचार करने के लिए? है भक्तों कोई जवाब नहीं होगा, मुझे पता है। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर हम लोग खत्म करते हैं। आपने पूरी वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।